सो now Saksoft limited, आप देखिए तीन सौ चौदह रुपये दस पैसे का प्राइस है और यहाँ पर ऑलमोस्ट लगा है लोअर सर्किट। ये स्टॉक के बारे में हमने बात करी थी सत्रह मई के दिन और उसके बाद आज कवर कर रहे हैं। ऑलमोस्ट उस वक्त था दो सौ चौदह रुपये के आसपास का प्राइस और आज देख रहे हैं तो तीन सौ चौदह रुपये का प्राइस यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अभी क्या चल रहा है Saksoft लिमिटेड में, क्या इसको होल्ड करना चाहिए या बाई करना चाहिए इस जगह पर, कितना ठीक है, वैल्यूएशंस कहाँ पर हैं और क्या चल रहा है आईटी के अंदर, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपको पता होना चाहिए। चलिए डिटेल में बात करते हैं। तो अर्निंग थी ऑलमोस्ट सत्रह, सॉरी अर्निंग से पहले हमने बात की थी ऑलमोस्ट दो सौ चौदह रुपये का प्राइस था और अर्निंग अच्छी आने की वजह से और मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर अच्छी तेज़ी बनने की वजह से स्टॉक को उसका सीधा सीधा बेनिफिट मिला और आपने देखा कि सौ रुपये की बढ़त हमको देखने को मिली। स्टॉक ने ऑलमोस्ट यहाँ पर three forty three, three thirty five, three forty के आसपास का यहाँ पर जो है ना हाइज लगा दिए। अभी इस वक्त एक गिरावट के साथ वर्क कर रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या कंफर्टेबल जोन है, ये सबसे बड़ी बात है। तो स्टॉक अभी देखिए स्मॉल कैप है, स्मॉल कैप मार्केट कैप है, तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है, यानी कि कोई बहुत बड़ा अगर आप कहेंगे मार्केट कैप है ऐसा कुछ नहीं है, एक छोटा सा ही मार्केट कैप है, स्मॉल कैप के दायरे में आती है और उस मार्केट कैप में एक अच्छी खासी बढ़त भी देखने को मिली। लेकिन स्टॉक तो बढ़ गया, बट अगर आप देखें तो पी रेशियो 40.57 पर पहुंच गया, यानी कि अगर आप देखें इसकी ये कहानी अकेली नहीं है, Saksoft लिमिटेड की कहानी नहीं है। मैं कह रहा हूं ना कि आईटी में क्या चल रहा है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लार्ज कैप के अंदर कोई तेजी नहीं है, क्योंकि लार्ज कैप के अंदर सबसे बड़ी बात तेजी करा ही नहीं सकते हैं। स्मॉल कैप और मिड कैप में कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जो कि काफ़ी ज़्यादा सस्ते थे, उनमें यहाँ पर भर भर कर तेज़ी हुई है। लेकिन क्या ये तेज़ी यहाँ पर बरकरार रहने वाली है? वेल लार्ज कैप में कोई तेज़ी नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि आईटी में अभी भी कंसर्निंग बना हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये तेज़ी पर थोड़ा सा तो कहीं ना कहीं शक बैठता ही है, ये बात तो आप याद रखिए। अब इस वक्त पी रेशियो बिल्कुल भी कंफर्टेबल जोन में नहीं है, रिजल्ट बहुत आप कहें बहुत ज़्यादा खास आगे ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन रिजल्ट जो है ना क्वार्टर दर क्वार्टर अच्छे है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा आप कहें बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, ग्रोथ हुई है सिक्स परसेंट की। चलिए देखते हैं, लेकिन आपकी इंडस्ट्री जो है ना वो twenty five point forty eight है, उसके कंपैरिजन 40.57 पर बैठा है ये स्टॉक। मार्केट सुप्रीम है, अगर मार्केट इसको साठ का पी पर भी करवा देगा, स्टॉक यहाँ से चल जाएगा, साठ का पी रेशियो पहुँच जाता है, तो फिर भी अगर आप देखेंगे इंडस्ट्री के कंपैरिजन स्टॉक काफ़ी ज़्यादा महंगा होगा, बहुत महंगा होगा, ठीक है ना। तो वो फंडामेंटल के रूल के हिसाब से हमारे जो बुक में है ना उस हिसाब से तो नहीं बैठता है फिर ये स्टॉक अगर साठ के पी मल्टीपल पे वर्क करेगा, ठीक है ना। और कुछ ना कुछ तो ऐसा होने चाहिए कि साठ के पी का पी के आसपास वर्क कर रहे हो, क्या आप एआई की तरफ रुख मोड़ रहे हैं, कुछ तो एक ऐसा कंपनी के अंदर होना चाहिए कि मार्केट आपको प्रीमियम पर लेने की कोशिश करे, और वो Saksoft के अंदर अभी फिलहाल में देखने को नहीं मिल रहा। हालांकि ये बीएफएसआई से बहुत दूर है, वी एफ एस I से काफ़ी ज़्यादा दूर है, तो बैंकिंग का प्रॉब्लम नहीं है। और बैंकिंग क्राइसिस ना यूएस के बाहर अब निकल भी नहीं रही है, तो ज़्यादा दिक्कत भी नहीं है। लेकिन देखना होगा क्यू वन में एक बार लार्ज कैप अगर स्टार्ट हो गया ना तो फिर मिड कैप और स्मॉल कैप में तेज़ी तो हो ही जाएगी, लेकिन लार्ज कैप सुस्ता रहे हैं, ऊपर से T C S fifty two week low के आसपास है, तो ये भी ये भी ना एक कंसर्निंग वाली बात है कि ये लार्ज कैप नहीं चल रहे हैं, विप्रो भी गिर गया है। चलिए अब यहाँ पर नेट से देखिए 2023 मार्च में कितना आया है, 182 करोड़ का 177 171.68 करोड़ से बढ़कर 182 करोड़ पर नेट सेल आई है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो कुछ यहाँ पर ना शॉकिंग नहीं है, मतलब आप कह सकते हैं कि अच्छा है। हर क्वार्टरली रिजल्ट के हिसाब से अगर आप देखें दो तीन क्वार्टर के हिसाब से तो लगातार वैसी ग्रोथ बनी हुई है जैसी कि हमेशा आती थी, छः परसेंट सात परसेंट का यहाँ पर जो है ना हर क्वार्टर में आपका नेट सेल बढ़ती हुई नज़र आ रही है। बस इतना ही है। आप कहें कि कोई आउट परफॉर्म है, वो आउट परफॉर्मेंस नहीं है। हम ये कह सकते हैं कि मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर तेजी हुई है, तो Saksoft एक छोटा स्मॉल कैप का हिस्सा है, उसमें भी तेजी हो गई। मैं तो यही कहूँगा, लेकिन मुझे ये नंबर्स इतना यहाँ पर ये नहीं कहते हैं कि नंबर्स की वजह से यहाँ पर ये स्टॉक, अगर ये नंबर अच्छे हैं जो कि क्यू थ्री के क्यू फोर में आए हैं, तो स्टॉक को इस वक्त 214 नहीं बल्कि यहाँ पर जो है जो है ना 240, 250, 260 के आसपास होना चाहिए, वो इसकी वैल्यूएशन सही बनती है। ऐसे में आपका पी एडजस्टेड होकर कहीं ना कहीं आपका इंडस्ट्री के आसपास पहुंच जाएगा, ठीक है ना। तो वो ठीक है, वो एक कंफर्टेबल जोन तो नहीं कहेंगे, लेकिन एटलीस्ट वहाँ पर ना एक छोटी कंपनी के मुताबिक यहाँ पर जो है ना कोई दिक्कत की बात नहीं है कि वहाँ पर प्राइस हो। अब मैं अगर चार्ट भी देखता हूँ तो चार्ट पर मैं मूविंग एवरेजेस के हिसाब से आपका 200 डेमा जो है ना, 200 डेमा, वो आपका 200 सॉरी 200 डेमा तो काफ़ी ज़्यादा नीचे हो चुका है। आप ये समझिए 50 डेमा, हालांकि मूविंग एवरेज जो जिस हिसाब से अगर हम देखें ना अभी, तो मूविंग एवरेज बहुत अच्छा है, मूविंग एवरेज चार्ट पर बहुत अच्छा बना हुआ है, लेकिन स्टॉक का पी रेशो वो ठीक नहीं है। तो ये एक बात है। 50 डेमा आपका कहाँ है, दो सौ सोलह रुपये पर है, दो सौ सोलह रुपये के नीचे 100 डेमा है और 200 डेमा उसके नीचे है। तो अभी 216 इस स्टॉक के अंदर 50 डेमा बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि काफ़ी ज़्यादा नीचे है। तो मेरे हिसाब से ना अभी तो कंफर्टिंग जोन तो यहाँ पर नहीं दिख रहा, मेरे हिसाब से ये तेज़ी कुछ ज़्यादा ही हो गई है आईटी स्टॉक्स के अंदर। आईटी स्टॉक्स जो फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड थे उनमें तो तेज़ी चलो समझ में आती है, लेकिन जो अपने पीई के इंडस्ट्री पीई के आसपास ही थे उनमें अगर ऐसी तेज़ी हो जाए, आप देखिए कि मिड कैप के अंदर तीन तीन हज़ार रुपये वाले स्टॉक जो है ना, जैसे एम्फेसिस हो गया या बाकी वगैरह हो गया, आप उनके पी रेशो देखिए इंडस्ट्री से एबव चल रहे हैं। तो ये हम ज़रूर कह सकते हैं जब वो नहीं गिर रहे हैं तो फिर ये क्यों गिरेंगे। लेकिन अगर एक बार गिरावट स्टार्ट हुई और वो प्रॉफिट बुकिंग आना स्टार्ट हुई तो फिर ये भी नहीं बचेगा। तो चीज़ें दोनों तरफ से हैं, आपको अलर्ट रहना होगा। इससे बढ़िया शब्द यहाँ पर जो है ना कुछ और हो ही नहीं सकता, आपको अलर्ट रहना होगा बस। और अगर टॉप बन गया होगा ना तो ये लेवल क्रॉस नहीं होगा, जो अभी का आपका 52 वीक हाई है ना वो आपका लेवल क्रॉस नहीं होगा, ये तो क्लियर है। ये 335 340 के आसपास जो हाई बना है, जो टॉप बना है, वो क्रॉस नहीं होगा। नई तेज़ी तभी हो सकती है जब ये लेवल क्रॉस हो, इसके ऊपर स्टॉक चलना स्टार्ट कर दे, तभी यहाँ पर कुछ हो सकता है। तो फिर उस हिसाब से अपने आप को टैकल करें, किस तरीके से आप करेंगे ये आपके ऊपर। बाकी मुझे फाइनेंशियल में ऐसा कुछ नहीं लग रहा। पहला नेगेटिव पॉइंट पी रेशियो है, क्योंकि इस तेज़ी जो हो रही है, जो तेज़ी हो रही है मिड कैप और स्मॉल कैप में, आप ये समझिएगा इस तेज़ी में बहुत कुछ छुपा हुआ है। आप समझ रहे हैं ना, लार्ज कैप में तेज़ी नहीं है, क्योंकि लार्ज कैप को हर कोई यहाँ पर चला नहीं सकता है, मिड कैप और स्मॉल कैप को चला सकते हैं। तो मिड कैप और स्मॉल कैप में ना भर भर कर तेज़ी हुई है, जबकि आप फाइनेंशियल देखेंगे तो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं है। फाइनेंशियल में ऐसा कुछ नहीं हुआ है कि स्टॉक जो है ना वो आपका 200% का रिटर्न दे जाए, ठीक है ना। आप कोई भी स्टॉक उठा के देख लो तो आपको पता चल जाएगा। आप देखिए टाटा इलेक्सी की अगर आप बात करो, टाटा इलेक्सी कई कामों में है, उसका एक फ्यूचर डिफरेंट है बाकी कंपनियों से, तो उसका पी रेशियो ज़्यादा होना तय है। मार्केट उसको प्रीमियम पर रख रहा है। और अभी जो इसरो की न्यूज़ आई है, इसरो से भी उनका पूरा टाई अप है, वहाँ पर आपके जो यहाँ पर जो है ना मिशन होने वाले हैं उसमें टाटा इलेक्सी का एक अहम रोल है, तो उसको तो यहाँ पर जो है ना मिलना ही था, ऊपर से उसके अंदर चिप का काम है, तो ये सारी चीज़ें, इसीलिए उसका पी रेशियो ना महंगा है, बाकी, बाकी IT stock से महंगा है। वो प्रीमियम दे रहा है मार्केट, प्रीमियम नहीं देता तो वो कुछ नहीं होता। तो आप इस चीज़ को समझिएगा। सो ये रहा Saksoft के अंदर एनालिसिस। बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं है, बहुत ज़्यादा डीप एनालिसिस नहीं है। आपकी मूविंग एवरेजेस काफ़ी ज़्यादा नीचे है, ये एक, एक बात है। बाकी मैं पीई से कंफर्टेबल में नहीं हूँ, 40 का पीई बहुत होता है इंडस्ट्री में, और मुझे आईटी में मिड कैप और स्मॉल कैप जो अपने इंडस्ट्री के पास थे, इंडस्ट्री पीई के पास थे, उनके अंदर ज़्यादा हद से ज़्यादा तेज़ी हो गई, वो मुझे ठीक नहीं लग रही है। तो ज़रा इस पर गौर करिए, अलर्ट रहिए, ज़्यादा बेहतर। सो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आप इस वीडियो पर प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।